खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और फर्स्ट इंडिया न्यूस को सब्सक्राइब इस परिवार के सदस्यों के बने अगये है तकी संक्रमन के प्रशार और प्रशार को रोका जाए है सब्सक्राइब और उसके बाद अब इसी परिवार के सभी पॉस्ट्रीव सदस्यों है और इसलिए अपील यही की जा रही है कि इन परिवार के कॉन्टैक्ट में जो भी लोग आए हैं वो खुद सामने आ जाए ताकि उनकी जल्दी से जल्दी जाच की जाए और उनको बचाया जा सके इस संक्रमण से तो लगातार अलग अलग जगहों पर मामले बढ़ते वे और कोशिश रखवायद यहीं है प्रशासन की कि अगर कहीं पर पॉस्टिव के इस भी आता है तो उस इलाके को जल से जल कर दिया जाए उस इलाके में यह कोशिश की जाए कि अगर कोई घर वैसा है जहांसे को रोना स जल टेस्ट किया जाए ताकि जो संक्रमन है उसका प्रसार रोका जा सके पांच और मरीज सामने आये हैं कल पॉर्णा पॉस्टिव एक महिला मिली और उसके बाद आज परिवार के आनिय सदसे भी कोर्णा पॉस्टिव पाई गए हैं और उदयपूर में ये कोरुना संक्रमन लगातार बढ़ रहा है और हमारे स्योगी रवी ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुढ गए हैं रवी एक महिला कोर्णा पॉस्टिव पाई गई और उसके बाद उनके घर के पाह और उनके और यो कोर्ना पॉस्टिव पाई गए है वो कोरोना पॉजिटेव आई थी और दरसल सबसे बड़ी बात यह थी कि यह जो महला है यह किराना ब्यक्ताई भी है यह और इसका पती जो है दोनों किराने की दुकान चलाते हैं तो ऐसे में तल से ही जिला प्रशासन और स्वास महकमा साता साप्चेत था और एक तरीके से कह किराना ब्यक्ताई है तो ऐसे में प्रशासन थोड़ा सा चिंसित जरूर है नजाने कितने लोग वो इनके कॉंटने क्याने आए होंगे तो ऐसे में प्रशासन प्रशासन थोड़ार प्रशासन और स्वास देघृक्ट महकमे को सूचित ने करें पूरे मुस्टटना गरम की वाद तो ऐसे में जिला प्रशासन खासा साप्चेत है उद्यापुर में आज अचानक पे जब मरी जाए तो फुल जो संक्षा है वो 14 हो गई और ऐसे में अब जिला प्रशासन की यही कोशिश है कि यह जो कोरोना का जो संक्रमन है और ज्यादा न जिला प्रशासन और स्वास्वाग ने एक हेल्प लाइन नंबर जो है वो जारी किया है जिस पर कॉंटेक्ट करकिया जा सकता है लोगों से अपील किया है कि वो अपने घरों में रहे लेकिन अगर इस इस दुकान से कोई सामान खरीदा है अत्वा इस यह जो दुकान के जो कॉंटेक्स में आये हैं तो जिला प्रशासन के पास में जो हैल्प लाइन नंबर है उस पर कई पॉंट कॉल सा रहे हैं लगाता और कोशिश यह है कि यह जो पूरा इलाका है इसकी डोल टुडोर स्क्रीनिंग की जाए सर्विक किया जाए और एसे लोग जिनकों की जुखा कर दिया गया है उन तमाम लोगों को आइंटिफाई किया जाए जो कि बिचले कुस दिनों में इन लोगों के कॉंटेक्स में उनकी जाच हो ताकि यह जो प्रसार है तंक्रमन का बहुर जादा ना बल्ख बब शुक्रिया रवि आपका इं तमाम जानकारी उखे लिए तुमारे सयोगी रवी तमाम जानकारी देते वह और बताते वह कि किस तरह से जो मामलें वो सामने आया है और प्रशार्सन यह जोशश कर रहा है कि इसको स्प्रेड होने स से रोका जा सके इसलिए लगातार अपील की जा रही है कि जिन लोगों ने यहां से समान खरीदा है यह कॉंट्रैक्ट में आए वो खुद सामने आ जाए